Hello viewers, welcome to my psychology class KB Thind class. पिछले वीडियोस में हमने सीखने के प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत जो कि थॉर्नडाइक का दिया हुआ था और कोहलर के सूच के सिद्धांत का अध्ययन किया था। आज हम सीखने के तीसरे सिद्धांत यानी प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत का अध्ययन करेंगे। तो इसके पहले हम सिद्धांत का अध्ययन करें, हम अनुबंधन के अर्थ को समझ लेते हैं। अनुबंधन वह प्रक्रिया है जिसमें एक प्रभावहीन उत्तेजना इतनी ज़्यादा प्रभावशाली हो जाती है कि वो वांछित प्रत्युत्तर प्रकट करती है। इस वाक्य में ये कहा गया है कि एक प्रभावहीन उत्तेजना यानी कि उस उत्तेजना का स्वयं में कोई महत्व नहीं है उस परिस्थिति में, लेकिन वो इतनी ज़्यादा प्रभावशाली, इतनी ज़्यादा पावरफुल हो जाती है कि जैसा हम चाहते हैं वैसी प्रतिक्रिया उसके द्वारा प्रकट होती है। तो इस स्थिति को अनुबंधन कहा जाता है। और अगर इस उद्दीपक यानी उत्तेजना को हटा दिया जाए, ये जो प्रभावहीन उत्तेजना है और प्रभावशाली बन गई है, इसको अगर हटा दिया जाए तो इसके हटाने पर जो रिस्पॉन्स दिया जा रहा है वो रिस्पॉन्स यानी कि प्रतिक्रिया बिल्कुल एक नेचुरल यानी कि सामान्य प्रतिक्रिया है। अनुबंधन का अर्थ अभी आपको यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन जब आप एक्सपेरिमेंट पढ़ेंगे, समझेंगे तो आपको ये पूरी जो सेंटेंस है आपको इसका अर्थ समझ में आएगा। अनुबंधन सिद्धांत जो है उसके दो रूप हैं, प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत यानी कि क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी जो कि पावलोव के द्वारा दी गई है, और नैमित्तिक अनुबंधन सिद्धांत यानी कि इंस्ट्रूमेंटल कंडीशनिंग थ्योरी जो कि स्किनर के द्वारा दी गई है। अब हम बात करते हैं प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत की। प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत का प्रतिपादन आईपी पावलोव के द्वारा किया गया था। यहाँ पर पैवलव लिखा हुआ है मैंने, लेकिन कई जगह पर आपको इसका उच्चारण पावलव, पैवलोव के रूप में भी मिलेगा। तो आईपी पावलोव के द्वारा इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था और इनका पूरा नाम इवान पेत्रोविच है। ये रूस के शरीर शास्त्री थे जिन्होंने 1904 में अनुबंधन सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था और इसके लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था। इस सिद्धांत के कारण ही इन्हें अनुबंधन का जनक यानी कि फादर ऑफ कंडीशनिंग कहा जाता है। इस सिद्धांत को और भी बहुत सारे नामों से जाना जाता है। संबद्ध प्रत्यावर्तन सिद्धांत यानी कि थ्योरी ऑफ कंडीशनिंग, संबद्ध प्रतिक्रिया सिद्धांत, अनुबंधित प्रतिक्रिया सिद्धांत, अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत, यानी कि कंडीशन रिस्पॉन्स थ्योरी। इसके अलावा इसे क्लासिकी अनुबंधन सिद्धांत या शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत भी कहा जाता है और इंग्लिश में Classical Conditioning Theory. तो इन सारे नामों की जानकारी आपको होनी चाहिए, क्योंकि किसी भी नाम से इस सिद्धांत के बारे में प्रश्न आ सकते हैं। लेकिन अगर आप कंडीशनिंग याद करें रखेंगे तो आप इसका उत्तर दे पाएंगे, क्योंकि सभी जगह पर इंग्लिश में कंडीशन रिस्पॉन्स या कंडीशनिंग की बात की गई है। अब पैवलव ने अपने एक्सपेरिमेंट के लिए प्रयोज्य के रूप में एक कुत्ता लिया था, यानी कुत्ते के ऊपर इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था। अब ये एक्सपेरिमेंट था क्या, हम उसको देखें। इसके पहले हम ये जान लेते हैं कि पैवलव ने अपने सिद्धांत के बारे में क्या कहा है। पैवलव के अनुसार जब कोई स्वाभाविक उद्दीपक प्राणी के सामने आता है तो उसके प्रति वो स्वाभाविक प्रतिक्रिया करता है, यानी एक स्वाभाविक उद्दीपक आया जिसके प्रति स्वाभाविक प्रतिक्रिया हुई, जैसे गर्म बर्तन के छूने पर हाथ का पीछे हट जाना। तो गर्म बर्तन यहाँ पर एक स्वाभाविक उद्दीपक है जिसके प्रति स्वाभाविक प्रतिक्रिया लगभग सभी प्राणियों की यही होगी कि हाथ वो पीछे की तरफ कर लेगा। अब भूखा होने पर भोजन को देखकर मुंह में लार आना, यानी कोई भी प्राणी, चाहे मनुष्य हो चाहे दूसरा कोई जानवर हो, भोजन को देखकर उसके मुंह में पानी आएगा, यानी उसके मुंह में लार भर जाएगी और ये एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया है। तो स्वाभाविक उद्दीपक के प्रति स्वाभाविक प्रतिक्रिया होती है, लेकिन जब इसी स्वाभाविक उद्दीपक के साथ कोई अन्य तटस्थ उद्दीपक जिसका संबंध उस स्थिति या परिस्थिति से नहीं है, बार-बार प्रस्तुत किया जाता है, बार-बार उपस्थित किया जाता है, तो कुछ प्रयासों के बाद यानी कुछ ट्रायल्स के बाद ऐसा होता है कि जो स्वाभाविक प्रतिक्रिया अभी तक स्वाभाविक उद्दीपक के प्रति हो रही थी वो किसके प्रति होने लगती है, उस तटस्थ उद्दीपक के प्रति होने लगती है, और इसी स्थिति को अनुबंधन कहते हैं। अब हम इसे एक्सपेरिमेंट से समझते हैं जो कि पैवलव ने कुत्ते के ऊपर किया था। तो पैवलव का कुत्ते के ऊपर क्या एक्सपेरिमेंट किया गया था, सबसे पहले तो चित्र में आप देख लीजिए, पैवलव जो है अपनी पूरी टीम के साथ एक्सपेरिमेंट के लिए खड़े हैं यहाँ पर, और नीचे कुत्ते को जो है क्या किया गया है, बांधा गया है। एक आप देख सकते हैं कुत्ता पूरी तरह से बंधा हुआ है, जो कि अपनी जगह से हिल-डुल नहीं सकता है। ये भोजन की तश्तरी रखी है और आप उसके मुंह में एक रबड़ की ट्यूब देख सकते हैं। तो पैवलव ने क्या किया था, ऑपरेशन करके कुत्ते के जबड़े में एक रबड़ की नली जो है वो फिट कर दी थी और ये नली इस प्रकार की थी कि कुत्ते के मुंह से जो भी लार निकलती थी वो सारी इस नली से होकर बाहर आती थी और बाहर आकर यहाँ पर इकट्ठी होती थी। और ये जो मशीन है इसमें जो लार निकलती थी उस लार की अगर एक ड्रॉप भी आती थी तो उस ड्रॉप के दसवें हिस्से का भी मापन किया जा सकता था। तो इस प्रकार की एक नली उसके मुंह में फिट कर दी गई। अब भोजन को देखकर मुंह में लार आना ये एक बहुत ही स्वाभाविक प्रतिक्रिया है। तो इस परिस्थिति में भोजन एक स्वाभाविक उद्दीपक है जिसे देखकर लार आना यानी लार का स्राव होना एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया है। अब कुत्ता भूखा था और उस भूखे कुत्ते को भोजन देना था, लेकिन यहाँ पर एक ट्विस्ट था। ट्विस्ट ये था कि भोजन देने से पूर्व घंटी बजाई जाती थी, यानी कुत्ते को जब भी खाना दिया जाता था तो उस खाने को देने से पहले घंटी बजाई जाती थी, यानी घंटी बजती थी और कुत्ते को भोजन दिया जाता था। जब ये प्रक्रिया कई बार दोहराई गई तो कुछ समय के बाद ऐसा हुआ कि कुत्ता जो है भोजन को देख के जो लार टपका रहा था, यानी लार का स्राव कर रहा था, वो घंटी बजते ही लार का स्राव करने लगा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि कुत्ते को जब बार-बार घंटी बजने के बाद भोजन मिलता था तो उसके दिमाग में कहीं ना कहीं ये कनेक्शन आ गया कि घंटी बजती है तभी मुझे भोजन प्राप्त होता है। तो जो लार का स्राव भोजन को देखकर होता था, यानी भोजन के प्रति जो उसकी प्रतिक्रिया थी वो घंटी के साथ क्या हो गई, संबद्ध हो गई, जुड़ गई, उसका कनेक्शन हो गया उससे। ठीक है, तो ये जो है क्या है, अनुबंधन है। अब हम इसको यहाँ पर इस डायग्राम से समझते हैं। सबसे पहली स्थिति है बिफोर कंडीशनिंग की, यानी कंडीशनिंग होने से पहले की क्या स्थिति है, और ये बिल्कुल एक स्वाभाविक स्थिति है। भोजन जो कि एक स्वाभाविक उद्दीपक है उसको देखकर लार का स्राव होता है, यानी कि एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया। भोजन को देखकर लार का स्राव होना यानी मुंह में पानी आना, ये एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया है। भोजन जिसको अनकंडीशन्ड स्टिमुलस कहा गया है और लार जिसे अनकंडीशन्ड रिस्पॉन्स, यानी अभी ये स्वाभाविक हैं, इनमें कोई कंडीशनिंग नहीं की गई है, इसीलिए अनकंडीशन्ड स्टिमुलस और अनकंडीशन्ड रिस्पॉन्स की बात कही गई है। अब दूसरा जो स्टेप आता है, यहाँ पर कंडीशनिंग शुरू की गई है लेकिन अभी कंडीशनिंग नहीं हुई है, इसीलिए ये भी कंडीशनिंग से पहले की स्थिति है। अब यहाँ पर क्या होता है कि जो स्वाभाविक उद्दीपक है उसके ठीक पहले एक अस्वाभाविक उद्दीपक दिया जाता है, यानी कि भोजन के ठीक पहले घंटी बजाई जाती है। घंटी बजी, भोजन दिया गया, भोजन को देखते ही कुत्ते ने लार का स्राव किया, जो कि एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया है, क्योंकि अभी ये भोजन के प्रति हो रही है। तो स्वाभाविक उद्दीपक के प्रति स्वाभाविक प्रतिक्रिया तो हो रही है, लेकिन स्वाभाविक उद्दीपक के ठीक पहले क्या दिया जा रहा है? एक अस्वाभाविक उद्दीपक, जो कि क्या है? घंटी की आवाज़। तो ये जो प्रक्रिया है, ये पूरा प्रोसेस है, ये कई बार दोहराया गया। घंटी बजी, भोजन दिया गया, भोजन देखते ही कुत्ते को लार आने लगी। फिर घंटी बजी, जब दोबारा भूखा हुआ कुत्ता तो फिर घंटी बजी, फिर भोजन दिया गया, फिर लार का स्राव हुआ। यानी भोजन देने से जब भी भोजन दिया जाता था उसके ठीक पहले घंटी बजाई जाती थी। अब बार बार इस प्रोसेस को करने पर कुत्ता जो है अभी तक जो भोजन को देख के लार स्राव कर रहा था, वो उसने क्या किया, एक अनुबंधन स्थापित कर लिया किसके प्रति, घंटी और भोजन के बीच में। उसको ये हो गया कि जब भी घंटी बजती है तब भोजन प्राप्त होता है। तो तीसरी स्थिति आई, यानी तीसरा चरण आया, ये कंडीशनिंग के बाद की स्थिति है, यानी अब अनुबंधन स्थापित हो चुका है। तो जो स्वाभाविक प्रतिक्रिया अभी तक भोजन को देखकर हो रही थी वो घंटी को देखकर होने लगी। स्वाभाविक प्रतिक्रिया क्या है? लार का स्राव, और वो किसके प्रति होने लगा? घंटी के प्रति। जबकि घंटी को ना तो वो टेस्ट कर सकता है, ना उससे उसका पेट भरेगा, ना उसको खा सकता है, इसीलिए उसको अस्वाभाविक उद्दीपक कहा गया है। ये यहाँ पर स्वाभाविक उद्दीपक नहीं है, क्योंकि कुत्ता भूखा है और भूखा कुत्ता घंटी से कुछ नहीं कर सकता, उसको खा नहीं सकता है। तो ये एक अस्वाभाविक उद्दीपक है। लेकिन इस अस्वाभाविक उद्दीपक के प्रति कौन सी प्रतिक्रिया हो रही है? स्वाभाविक प्रतिक्रिया, लेकिन इसको अनुबंधित प्रतिक्रिया कहा गया है। क्यों? क्योंकि ये स्वाभाविक उद्दीपक के प्रति ना होकर अस्वाभाविक उद्दीपक के प्रति हो रही है। तो यहाँ पर कंडीशनिंग स्थापित हो चुकी है। फुल फॉर्म मैंने यहाँ पर सब दिए हैं। कंडीशनिंग सी एस मतलब कंडीशनड स्टिमुलस, सी एस क्या है यहाँ पे? सी एस जो है वो घंटी है। इसके अलावा यू सी एस यानी अनकंडीशनड स्टिमुलस, you C S जो है वो भोजन है जो कि स्वाभाविक उद्दीपक है। सी आर यानी कंडीशनड रिस्पॉन्स जो कि लार का स्राव है, और you C R यानी अनकंडीशनड रिस्पॉन्स भी लार का स्राव है। लार का स्राव ही कंडीशनड रिस्पॉन्स है यानी स्वाभाविक प्रतिक्रिया, और लार का स्राव ही अनकंडीशनड रिस्पॉन्स है यानी कि अनुबंधित प्रतिक्रिया। या एक बार इसको स्वाभाविक प्रतिक्रिया कहा गया है, दूसरी बार अनुबंधित प्रतिक्रिया कहा गया है। तो स्वाभाविक प्रतिक्रिया क्यों कहा गया है? क्योंकि ये भोजन के प्रति हो रही है, और अनुबंधित प्रतिक्रिया इसलिए कहा गया है क्योंकि ये घंटी के प्रति हो रही है।
अब हम बात करते हैं कि इस सिद्धांत का महत्व क्या है। संबद्ध प्रत्यावर्तन सिद्धांत जो है वो बच्चों में अच्छी आदतों के निर्माण में सहायक होता है, यानी अच्छी आदतों का कनेक्शन जब आप डेली लाइफ के रूटीन से कर देते हैं तो बच्चा उन अच्छी आदतों को सीख लेता है और आगे उसका जो है अच्छी आदतें उसके पूरे जीवन भर चलती हैं। छात्रों में अनुशासन स्थापित करने में इस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है। भय को दूर करने में भी ये सिद्धांत सहायक होता है। समायोजन स्थापित करने में ये उपयोगी होता है। बुरी आदतें जो जो कि अवांछनीय होती हैं उनको दूर करने में सहायक होता है। पढ़ने लिखने तथा वर्तनी को सीखने में, जो स्पेलिंग्स होती हैं उनको सीखने में ये इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है। और जो पुरस्कार और दंड होते हैं उनको देने में, यानी पुरस्कार देने में और दंड देने में, दोनों ही तरह की व्यवस्थाओं को लागू करने में ये सिद्धांत सहायक होता है, यानी कंडीशनिंग जो होती है वो सहायक होती है। अब हम बात करते हैं सिद्धांत की आलोचना की। तो इस सिद्धांत की कुछ आलोचनाएँ की गई हैं। पहली आलोचना यह है कि यह सिद्धांत सरल क्रियाओं के संदर्भ में लागू होता है। जहाँ पर जटिल क्रियाएँ आ जाती हैं वहाँ पर यह सिद्धांत जो होता है वो काम नहीं करता है। यह सिद्धांत पुनरावृत्ति पर बहुत अधिक बल देता है, यानी कि घंटी बजी फिर भोजन दिया गया, फिर कुत्ते ने लार का स्राव किया, फिर घंटी बजी फिर भोजन दिया गया, तो ये पुनरावृत्ति बार-बार की जा रही है उस चीज़ की। तो पुनरावृत्ति पर आवश्यकता से ज़्यादा ही बल दिया गया है इस सिद्धांत में। ये सिद्धांत जो है वो व्यवहार को यांत्रिक रूप में मानता है, यानी कि इस सिद्धांत में जो भी बिहेवियर प्राणी कर रहा है वो मशीनी है, बिल्कुल यंत्र की तरह से। जिस प्रकार से पावलोव ने अपने कुत्ते को बांध के रखा था, अगर हम स्वाभाविक परिस्थितियों में देखें तो ना तो कोई प्राणी और ना ही मनुष्य इस तरह की मशीनी यानी यांत्रिक परिस्थितियों में व्यवहार करना सीखता है। अनुबंधन पर जो भी व्यवहार आधारित होता है या जो भी व्यवहार सीखा जाता है वो अस्थायी होता है, क्योंकि जैसे ही रीइंफोर्समेंट हटा दिया जाता है या रीइंफोर्समेंट नहीं मिल पाता है तो उसकी वजह से ये जो अनुकूलित व्यवहार यानी अनुबंधित व्यवहार होता है ये लुप्त हो जाता है। यानी अगर कुछ प्रयास ऐसे किए जाएं जिसमें कुत्ते को पुनर्बलन प्राप्त ना हो, रीइंफोर्समेंट या पुनर्बलन यहाँ पर जो है भोजन है, तो केवल घंटी बजती रहे और उसे भोजन प्राप्त ना हो, तो कुछ प्रयासों के बाद कुत्ता जो है वो घंटी की आवाज़ पर लार का स्राव करना छोड़ देगा, क्योंकि उसको ये पता लग जाएगा कि केवल घंटी घंटी बजती है, भोजन तो हमें मिलता ही नहीं है। तो ऐसी स्थिति में जो उसने सीखा है वो व्यवहार जो है लुप्त हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये सिद्धांत बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Till then keep studying, keep watching my channel KB Thind class. Thank you.